Assalamualaikum everyone, welcome back to my channel SQUAD 3. Today we are going to discuss about subject entomology. तो first of all you have to know कि Entomology होता क्या है। Entomology Insects की स्टडी इसमें हम करते हैं। Entomology में हम क्या करते हैं, इंसेक्ट्स की स्टडी करते हैं। तो इसमें हमारा आज जो पहला टॉपिक है, हमारा लेक्चर नंबर वन है, वो है जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंसेक्ट्स। क्या है हमने पढ़ना आज? जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंसेक्ट्स। मतलब हमने देखना है कि इंसेक्ट्स की जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स होती क्या है। तो उनमें हम अगर देखें तो हमारे पास सबसे पहले आते हैं कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उनमें आती है सबसे पहले इन्वर्टिब्रेट्स के। इंसेक्ट्स क्या होते हैं? इन्वर्टिब्रेट्स। इन्वर्टिब्रेट्स के बारे में आप सबको पहले से पता होगा, लेकिन फिर भी एक छोटा सा ओवरव्यू कर देते हैं कि इन्वर्टिब्रेट्स एक ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनमें वर्टिब्रल कॉलम नहीं होता, ना ही अपना डेवलप कर सकते हैं, ना ही इनके पास मौजूद होता है। इसमें की अगर हम एग्जाम्पल्स देखें तो इसमें प्रोटोजोन्स आ जाते हैं, एनालिड्स आ जाते हैं, एकाइनोडर्म्स आ जाते हैं, आर्थ्रोपोड्स आ जाते हैं। ये सारी इसकी क्या है, एग्जाम्पल्स हैं। तो इन्वर्टिब्रेट्स क्या होते हैं? विदाउट वर्टिब्रल कॉलम जो एनिमल्स होते हैं ना, उनको कहते हैं। क्या होते हैं? इन जो विदाउट वर्टिब्रल कॉलम होते हैं उनको क्या कहते हैं हम? इन्वर्टिब्रेट्स। और इसकी एग्जाम्पल में क्या आ जाता है हमारे पास? प्रोटोजोन्स, एनालिड्स, एकाइनोडर्म्स और आर्थ्रोपोड्स। इन्वर्टिब्रेट्स की समझ आ गई कि इंसेक्ट्स क्या हैं, इन्वर्टिब्रेट्स हैं। उसके बाद सेकंड करेक्टरिस्टिक इसकी देखें तो इसमें सेगमेंटेड बॉडी होती है। क्या होती है? सेगमेंटेड बॉडी होती है। सेगमेंटेड बॉडी का मतलब क्या है कि इसकी बॉडी सेगमेंट्स की फॉर्म में होती है। अब वो सेगमेंट्स जो है उनको हम क्या नाम देते हैं? टेगमाटा। उन सेगमेंट्स को हम क्या नाम देते हैं? टेगमाटा का नाम देते हैं। और वो सेगमेंट्स तीन रीजियंस के अंदर ग्रुप हुए होते हैं। क्या हुए होते हैं? तीन रीजियंस में ग्रुप हुए होते हैं, जिनको हम नाम देते हैं हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। मतलब एक इंसेक्ट की जो बॉडी होती है, एक इंसेक्ट की बॉडी अगर हम देखें तो वो तीन पार्ट्स में डिवाइड होगी। ये तीन पार्ट्स हैं, उसमें से क्या होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल उसका head, then abdomen, thorax and abdomen. ये थ्री पार्ट्स हैं, हेड, थोरेक्स और एब्डोमन। और इन सेगमेंट्स को हम क्या नाम देते हैं? टेगमेटा का नाम देते हैं। उसके बाद उसकी लेग्स की बात करें, उसकी लेग्स की अगर हम बात करें तो इसकी लेग्स भी सेगमेंटेड होंगी, लेग्स भी सेगमेंट में ही आएंगी। इसकी पेयर्ड सेगमेंटेड अपेंडेजेस होती हैं लेग्स में प्रेजेंट। क्या होती हैं? पेयर्ड सेगमेंटेड अपेंडेजेस। आपने इंसेक्ट्स को कभी गौर से देखा हो तो उनकी लेग्स होती हैं ऐसे बनी होती हैं ऐसे, तो ये सेगमेंट्स की फॉर्म में है ना, ये अलग से सेगमेंट होता है, ये अलग से सेगमेंट होता है। तो इसकी पेयर्ड सेगमेंटेड क्या होती हैं? अपेंडेजेस होती हैं। उसके बाद इसकी बात करें तो इसमें सिमेट्री की बात करें तो बायलेटरल सिमेट्री होती है। अब बायलेटरल सिमेट्री का आपको पता है कि किसी भी चीज़ को अगर हम सेंटर से कट करें, फॉर एग्जांपल ये शेप है, ये एक शेप है, तो इसको अगर हम सेंटर से कट करें ये, तो दोनों साइड पे इक्वल आ रही है ना शेप उसकी, दोनों साइड पे सेम है, तो इसको हम बायलेटरल सिमेट्री कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? Bilateral symmetry. Insects में क्या होती है? बायलेटरल सिमेट्री होती है। और बायलेटरल सिमेट्री होती क्या है कि अगर हम राइट और लेफ्ट हाफ जो है ना वो एक जैसे नज़र आते हैं अगर उसको सेंटर से कट किया जाए।
Then हम उसके एक्सोस्केलेटन के बारे में देखते हैं। अब आपको पता है एक्सो का मतलब ही होता है आउटसाइड, तो स्केलेटन जो है उसकी प्रोटेक्टिव कवरिंग को कहते हैं। तो जो बाहर उसकी जो आउटसाइड पर प्रोटेक्टिव कवरिंग प्रेजेंट होती है ना, उसको कहते हैं एक्सोस्केलेटन। और इंसेक्ट्स का एक्सोस्केलेटन क्या करता रहता है, मोल्टेड होता रहता है, मेल्ट होता रहता है जैसे जैसे एनिमल ग्रो करता है। जैसे जैसे एनिमल ग्रो करता है उसका एक्सोस्केलेटन क्या होता है, वो टूटता रहता है, मोल्टेड होता रहता है। उसके बाद अगर हम देखें तो इसका एक्सोस्केलेटन जो होता है वो किससे बना, किससे होता होता है, वो मेड अप हुआ हुआ होता है मटेरियल से जिसका नाम है काइटिन। किससे बना हुआ होता है, काइटिन। काइटिन के बारे में आप लोगों ने पहले भी काफ़ी जगह पे पढ़ा होगा। तो ये एक्सोस्केलेटन की फॉर्मेशन में हेल्प करता है जो है काइटिन। उसके बाद पीछे भी हमने पढ़ा है कि इंसेक्ट जैसे जैसे ग्रो करता है उसमें मोल्टिंग होती है। तो ये भी वही लिखा हुआ है कि इंसेक्ट ग्रो करते हैं अपनी डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ में, किस प्रोसेस के थ्रू, मोल्टिंग के प्रोसेस के थ्रू। और फिर हमने पढ़ा पीछे कि इसमें क्या होती हैं, सेगमेंटेड लेग्स होती हैं, पेयर्ड सेगमेंटेड अपेंडेजेस होती हैं लेग्स जो इसकी होती हैं। लेकिन वो होती कितनी है हमने ये तो ना देखा, तो इसमें थ्री पेयर्स होते हैं। क्या होते हैं, थ्री पेयर्स होते हैं लेग्स के, जिन्हें हम हेक्सापोडा कहते हैं। थ्री पेयर्स का मतलब क्या है कि इसके अंदर सिक्स लेग्स प्रेजेंट होती हैं। क्या होती हैं, सिक्स लेग्स प्रेजेंट होती हैं। सिक्स लेग्स होंगी, थ्री पेयर्स होंगे तो सिक्स लेग्स होंगी ना, और उनको हम नाम देते हैं सिक्स का मतलब ही हेक्सा होता है, और Hexapoda six pair six legs को कहेंगे, मतलब थ्री पेयर्स। उसके बाद इसके हम सेंसरी ऑर्गन्स की तरफ आ जाएं तो सेंसरी ऑर्गन में इसमें एक पेयर प्रेजेंट होता है एंटीना का, जो कि as a sensory organ help करता है, जो उसको सेंस करने में हेल्प करता है। और उसके बाद हम इसकी आइज़ देखें तो इसमें एक पेयर प्रेजेंट होता है कंपाउंड आई का, और one two three pair present होते हैं ओसिलाई के। अब कंपाउंड आई क्या होता है, सिंपल आई का तो हमें पता है ना, सिंपल आई में क्या होता है, एक लेंस प्रेजेंट होता है। क्या होता है, एक लेंस, सिंपल एक लेंस प्रेजेंट होता है जो कि फोकस करता है लाइट को और सारा इमेज की फॉर्मेशन में हेल्प करता है। लेकिन कंपाउंड आई में मोर देन वन लेंस होते हैं। क्या होते हैं, बल्कि मल्टीपल लेंस होते हैं, थाउजेंड लेंसेज भी हो सकते हैं। कंपाउंड आई में लेंस ज़्यादा होते हैं, एक से ज़्यादा क्या थाउजेंड हंड्रेड थाउजेंड लेंसेज होते हैं जो मिलके हेल्प करते हैं इमेज की फॉर्मेशन में। उसके बाद हम आ जाएँ, उसके बाद हम इसके माउथ पार्ट की बात करें तो इसका माउथ पार्ट जो होता है ना वो ऐसे अडेप्टेड होता है कि वो उसके मोड ऑफ फीडिंग पे डिपेंड करता है। मतलब जैसा उसे फीडिंग के लिए मिल रहा है ना फूड, अगर वो हार्ड है तो उसका माउथ पार्ट हार्ड होता जाएगा, अगर उसे सॉफ्ट मिल रहा है तो वो सॉफ्ट होता जाएगा। तो इसका माउथ पार्ट वेरियसली डिपेंड करता है उसके मोड ऑफ फीडिंग के ऊपर। नेक्स्ट इसकी ब्रीथिंग की बात करें तो इसकी ब्रीथिंग होती है ट्रैकियल सिस्टम के थ्रू, मतलब जैसे ह्यूमंस में भी होती है ट्रैकियल सिस्टम होता है ना, तो इसकी भी ब्रीथिंग के लिए क्या होता है, इसका ट्रैकियल सिस्टम प्रेजेंट होता है।
नेक्स्ट इसके सर्कुलेटरी सिस्टम पे आ जाते हैं। इसका सर्कुलेटरी सिस्टम देखें, मतलब इसके अंदर जो ब्लड लाइक सब्सटेंस होता है वो क्या प्रेजेंट होता है, हीमोसोइल प्रेजेंट होता है। सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो उसके अंदर क्या मौजूद होता है, इसमें हीमोसोइल प्रेजेंट होता है जो कि ब्लड लाइक सब्सटेंस के तौर पे काम करता है। अब हीमोसोइल क्या होता है, हमारे ह्यूमंस का ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम देखें तो ब्लड कैसे मूव करता है, इसी तरह ये इंसेक्ट्स का है, तो इसमें क्या प्रेजेंट होता है, हीमोसोइल प्रेजेंट होता है। ये as a blood like substance जो है ना वो काम करता है। उसके बाद इसका देखें कि ये यूरिक एसिड कैसे एक्सक्रीट करता है, तो ये अपना जो यूरिक एसिड होता है वो मालफिगियन ट्यूब्यूल्स के थ्रू एक्सक्रीट करता है। नेक्स्ट आ जाता है इसका नर्वस सिस्टम। तो इसके नर्वस सिस्टम में क्या होता है, सरकमफेरेंजियल रिंग प्रेजेंट होती है और वेंट्रल नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होती है। नर्वस सिस्टम में क्या होता है, सरकमफेरेंजियल रिंग और वेंट्रल नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होती है। जैसे कि आपको पता है ह्यूमन के नर्वस सिस्टम के अंदर स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन होता है, वैसे ही इंसेक्ट्स में यहाँ पे सरकमफेरेंजियल रिंग और वेंट्रल नर्व कॉर्ड प्रेजेंट होगी। इसके हार्ट की बात करें तो हार्ट इंसेक्ट्स के अंदर होता है, वो पंपिंग आर्गन जो है ना वो कहाँ प्रेजेंट होता है, डॉर्सली प्रेजेंट होता है। एक तो वेंट्रली होता है ना, यहाँ पे कैसे प्रेजेंट होता है हार्ट, डॉर्सली प्रेजेंट होता है। और इसका ब्रेन की अगर हम बात करें तो इसमें ब्रेन भी डॉर्सल साइड पे प्रेजेंट होगा, लेकिन नर्व कॉर्ड जो होगी वो वेंट्रल प्रेजेंट होगी। अब देखें तो ये जो इस इस साइड पे होगा ये क्या है, डॉर्सल, और ये क्या है, वेंट्रल। ये क्या है, डॉर्सल, और ये क्या है, वेंट्रल। तो इसका जो है ना ब्रेन हार्ट डॉर्सल साइड पर प्रेजेंट होगा और वेंट्रल नर्व कॉर्ड जो है वो वेंट्रल साइड पर प्रेजेंट होगी। उसके बाद मसल्स की बात करें तो मसल्स क्या होते हैं, स्ट्रिएटेड मसल्स होते हैं। स्ट्रिएटेड मसल्स आपको पता है कि स्ट्रिएटेड मसल्स क्या होते हैं, कि वो फ्लेक्सिबल होते हैं। तो इंसेक्ट्स में सिलिया प्रेजेंट नहीं होता, सिलिया आपको पता है। अच्छा, कुछ इंसेक्ट्स में जो है ना उनमें सिलिया प्रेजेंट होता है, लेकिन अमूमन जो है ना इंसेक्ट्स उनमें सिलिया प्रेजेंट नहीं होता। सिलिया हेयर लाइक अपेंडेजेस होती हैं जो प्रोटेक्ट करते हैं किसी भी बॉडी को। इंसेक्ट्स में पेयर सेगमेंटेड अपेंडेजेस होती हैं, ये सब सारी हमने पढ़ ली। अब ये देखें टोटल ट्वेंटी करेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ी हैं। अब हम इनका ओवरव्यू एक दफ़ा कर लेते हैं कि हमने क्या कुछ पढ़ा। जल्दी जल्दी इसका ओवरव्यू कर लेते हैं कि हमने सबसे पहले पढ़ी कि इंसेक्ट क्या होते हैं, इन्वर्टिब्रेट्स होते हैं जो कि विदाउट वर्टिब्रल कॉलम होते हैं, जिनमें प्रोटोजोन्स, एनालिड्स, एकाइनोडर्म्स आ जाते हैं। उसके बाद इसकी सेगमेंटेड बॉडी होती है और इसमें जो सेगमेंट्स होते हैं उनको हम नाम देते हैं टेगमेटा का, और सेगमेंट्स थ्री रीजियंस में जो है ग्रुप हुए होते हैं उनको नाम देते हैं हेड का, थोरेक्स का और एब्डोमेन का। उसके बाद इसकी लेग्स क्या होती हैं, पेयर्ड सेगमेंटेड अपेंडेजेस होती हैं। इसमें बायलेटरल सिमेट्री होती है, मतलब अगर सेंटर से कट किया जाए तो राइट और लेफ्ट साइड क्या होंगी, सेम नज़र। देन इसके एक्सोस्केलेटन की बात की कि जैसे जैसे एनिमल ग्रो करता है वो क्या हो जाता है, मोल्टेड होता जाता है। और इंसेक्ट में जो एक्सोस्केलेटन होता है वो किससे बना हुआ होता है, काइटिन से बना हुआ होता है। इंसेक्ट जो है वो अपनी डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ में ग्रो करते जाते हैं, किस प्रोसेस के थ्रू, मोल्टिंग के थ्रू। और इसमें लेग्स हमने बोली कितनी होती हैं, थ्री पेयर्स होते हैं, मतलब सिक्स लेग्स इसमें प्रेजेंट होती हैं जिनको हम हेक्सापोडा कहते हैं। इसमें एक पेयर होता है एंटीना का प्रेजेंट होता है जो कि फंक्शन करता है एज आ सेंसरी ऑर्गन। और वन पेयर इसमें किसका प्रेजेंट होता है? कंपाउंड आई का। कंपाउंड आई क्या होती है? इसमें मल्टीपल लेंसेज आई की लेंस जो है ना पिक्चर की फॉर्मेशन में, इमेज की फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। और वन टू थ्री पेयर्स किसके? ओसिलाई के प्रेजेंट होते हैं। माउथ पार्ट की बात की तो वो अडेप्टेड होता होता जाता है, डिपेंड किस पे करता है? मोड ऑफ फीडिंग पे, मतलब कि वो क्या फीड कर रहा है। अगर वो सॉफ्ट फूड फीड करेगा तो उसका माउथ पार्ट जो सॉफ्ट होगा, अगर हार्ड तो वो हार्ड होगा। ब्रीथिंग की बात करें तो ब्रीथिंग इसकी ट्रैकियल सिस्टम के थ्रू। सर्कुलेटरी सिस्टम आ गया। फिर इसका सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या होता है? इसमें हीमोसोल, याद रखने वाली क्या बात है कि इसमें हीमोसोल होता है जो कि ब्लड लाइक सब्सटेंस पे काम करता है। ये यूरिक एसिड कैसे एक्सक्रीट करता है? मालफिगियन ट्यूब्यूल्स के थ्रू। कैसे एक्सक्रीट करता है? मालफिगियन ट्यूब्यूल्स के थ्रू। नर्वस सिस्टम की बात करें तो इसमें सरकमफेरेंजियल रिंग होती है और वेंट्रल नर्व कॉर्ड होती है। हार्ट जो होता है इंसेक्ट्स में वो पंपिंग ऑर्गन है और ये कैसे कहाँ पर प्रेजेंट होता है? डॉर्सली प्रेजेंट होता है। कैसे प्रेजेंट होता है? डॉर्सली प्रेजेंट होता है। इंसेक्ट्स में जो है ना वो डॉर्सल ब्रेन होता है और वेंट्रल नर्व कॉर्ड होती है। इंसेक्ट्स में क्या होती है? डॉर्सल ब्रेन और वेंट्रल नर्व कॉर्ड। मसल्स जो है इंसेक्ट्स में वो स्ट्रिएटेड मसल्स होते हैं। इंसेक्ट्स में सिलिया प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन कुछ इंसेक्ट्स में सिलिया प्रेजेंट भी होता है। इंसेक्ट्स में पेयर्ड सेगमेंटेड अपेंडेजेस होती हैं। बस आज का हमारा टॉपिक यही था। उम्मीद है आपको समझ आई हो। समझ आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।